नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप घर पर ही एक फ्लिप फ्लॉप लाइट बना सकते हैं। यह एक आसान और मज़ेदार प्रोजेक्ट है जो आपके घर को और भी खूबसूरत बना देगा। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमारा फ्लिप फ्लॉप लाइट कैसे काम करता है। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आइए बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ दो कलर की चार चार एलईडी ले लिया है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सभी एलईडी का लेग कुछ इस तरह छोटा करके और इसको मोड़ लेना है। मोड़ लेने के बाद देखिए, अगर आपको काटने के बाद ये समझ में नहीं आता है कौन सा इसमें प्लस है कौन सा माइनस है, तो आप इसको यहाँ ध्यान से देखेंगे इस तरह देखिए, इसमें आपको एक छोटी प्लेट नज़र आएगी और एक बड़ी प्लेट नज़र आएगी। तो जो छोटी प्लेट होती है वो प्लस होता है और बड़ी प्लेट जो होता है उस साइड का माइनस होता है। तो अब हमें सभी एलईडी को यानी इन चारों को और इन चारों को अलग-अलग सीरीज में जोड़ लेना है। सीरीज में जोड़ने के लिए जैसे इस एलईडी का ये प्लस है, ये माइनस है, तो दूसरा एलईडी आप लेंगे तो दूसरे एलईडी का जो यहाँ माइनस होगा, ठीक है, यहाँ सॉरी ये माइनस है तो दूसरे एलईडी का प्लस, हमें कुछ इस तरह से यहाँ सीरीज में जोड़ देना है। तो आइए फटाफट हम सभी को सीरीज में जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे हमने सभी एलईडी को सीरीज में जोड़ दिया है। अब सीरीज में जोड़ने के बाद ये इस एलईडी का ये हमारा माइनस है और ये प्लस है, ठीक इसी तरह से दूसरे एलईडी का ये माइनस है और ये प्लस है। तो अब हमें ले लेना है एक रिले, ठीक, ये 12 वोल्ट का हमने रिले ले लिया। रिले में आप देखेंगे एक साइड में आपको तीन पिन नज़र आती है, एक साइड में दो पिन नज़र आती है। तो आपको क्या करना है, यहाँ देखिए एक साइड में आपको ये एलईडी का जो माइनस लेग है, जिधर आप माइनस बनाए हैं उस माइनस को रिले के एक पॉइंट पे आपको यहाँ इस तरह से जोड़ देना है। इसके बाद ठीक इसी तरह से जो आपका रेड एलईडी है, रेड एलईडी का माइनस को भी आपको ये दूसरे वाले लेग पे जोड़ देना है, ठीक, यहाँ जुड़ गया। अब क्या करना है, यहाँ पे आपको दोनों का चूंकि ये प्लस है तो दोनों के प्लस को आपको इस तरह से मोड़ लेना है और दोनों के प्लस को आपस में आपको यहाँ पे सोल्ड कर देना है। तो कुछ इस तरह से हमें सभी एलईडी को देखिए यहाँ पे जोड़ लेना है, ठीक, यहाँ हमने आपस में दोनों के प्लस को जोड़ दिया। इसके बाद आपको एक ले लेना है हंड्रेड ओम हाफ वाट का रजिस्टर, ठीक, ये हाफ वाट का रजिस्टर लेके और आपको रिले के इस साइड में यहाँ जहाँ आप रेड रेड एलईडी जोड़ा है और यहाँ माइनस पॉइंट पे, इस पे आपको इस तरह से यहाँ सोल्ड कर देना है। इस तरह से यहाँ अपने रजिस्टर को जोड़ लेना है, ठीक, रजिस्टर जोड़ के अब उसके बाद आपको ले लेना है एक 220 ओम, 330 ओम, इस तरह से आप कोई भी एक क्वार्टर वाट का रजिस्टर ले सकते हैं। मैंने यहाँ 220 ओम का एक रजिस्टर ले लिया है। इस रजिस्टर को आपको जोड़ना है जहाँ आपने दोनों एलईडी का यहाँ प्लस आपस में शॉर्ट किया है, इस पर आपको एक लेग को यहाँ जोड़ देना है।
उसके बाद इसका जो रजिस्टर का दूसरा लेग है इसे आपको अपने रिले के यहाँ प्लस पॉइंट पे यहाँ सोल्ड कर देना है। अब दोस्तों यहाँ इसके बाद आपको एक ले लेना है कैपेसिटर। ये आप हज़ार यू एफ डी भी ले सकते हैं, बाईस सौ यू एफ डी भी, सैंतालीस सौ यू एफ डी भी ले सकते हैं। बोल्ट आप पच्चीस बोल्ट के ऊपर ही रखेंगे तो ठीक है। ठीक, अब यहाँ पे देखिए इस तरह से कैपेसिटर में आप देखेंगे एक साइड में यहाँ माइनस होता है और ये प्लस होता है। तो आपको क्या करना है, इस कैपेसिटर का जो प्लस है वो प्लस साइड में जोड़ना है। यानी प्लस हमने कहाँ बताया, ये ये वाला साइड, और ये रहा माइनस साइड। तो माइनस पे हम कैपेसिटर का माइनस इस तरह से जोड़ देंगे और इसका जो प्लस है हम प्लस पे यहाँ जोड़ेंगे। थोड़ा सा इसका लेग छोटा कर देते हैं। इसके बाद यहाँ देखिए प्लस पे हमें इस तरह से यहाँ पे जोड़ देना है। अब दोस्तों ये सर्किट हमारा बनके कंप्लीट हो चुका है। अब इस पे हमें सप्लाई देने के लिए वायर जोड़ा जोड़ना है, तो हमने यहाँ दो वायर ले लिया है। ठीक, तो आपको जो प्लस वाला वायर है, ये प्लस वाले वायर को आपको जोड़ देना है। यहाँ जहाँ कैपेसिटर का प्लस हमने जोड़ा है उसी पॉइंट पे आपको प्लस जोड़ देना है। इसके बाद जो माइनस लेग माइनस वायर है इसको हमें जोड़ देना है। जो हमारे रिले का बीच कॉमन वाला पॉइंट है, इस कॉमन वाले पॉइंट पे हमें माइनस जोड़ देना है। अब दोस्तों ये सर्किट बन के हमारा कंप्लीट हो चुका। अब आइए इसकी हम टेस्टिंग करते हैं। तो इसको जलाने के लिए हमें डीसी 12 वोल्ट की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ मैंने ले लिया है एक 12 वोल्ट का बैटरी। ठीक, ये 12 वोल्ट का हमने बैटरी ले लिया है। अब इसे हम प्लस माइनस सप्लाई देंगे। तो अभी दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो हमारा ये फ्लिप फ्लॉप लाइट है रिले की मदद से कितना अच्छा काम कर रहा है। थोड़ा सा मैं लाइट बुझा के आपको दिखाता हूँ कि हमारा किस तरह से काम कर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छा काम कर रहा है। अभी मैं इसमें आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि आप इसका स्पीड जो है स्लो या फास्ट कैसे कर सकते हैं। तो थोड़ा हम लाइट जला देते हैं। ठीक, लाइट जला के अब देखिए यहाँ पे अगर आपको इसकी स्पीड को फास्ट करना है तो इससे कम वैल्यू का आप कैपेसिटर लगाएंगे। ठीक, यहाँ जो बाईस सौ लगा है इससे कम वैल्यू का कैपेसिटर लगाएंगे। लेकिन अगर इसका स्पीड को और स्लो करना है तो इसकी जगह आपको दूसरा इससे ज़्यादा वैल्यू का कैपेसिटर लगाना होगा। आइए हम प्रैक्टिकल करके आपको दिखा देते हैं। ठीक, तो यहाँ बाईस सौ हमने हटा दिया, अब इसकी जगह हम यहाँ पे सैंतालीस सौ यू एफ ले लेते हैं।
तो यहाँ कैपेसिटर का माइनस के माइनस को माइनस में जोड़ देंगे और यहाँ जो प्लस वाला है प्लस साइड में जोड़ देंगे। हमने यहाँ पे बाईस सौ की जगह सैंतालीस सौ यूएफ का कैपेसिटर लगा दिया, वोल्ट पच्चीस वोल्ट ही है, ठीक। अब आइए इसे सप्लाई देते हैं। तो अब आप देख सकते हैं जो उसका स्पीड जो है वो पूरा स्लो हो गया, यानी अब आप, आपका जो भी एलईडी है वो थोड़ी थोड़ी देर बाद इसमें उसमें आपका Blinking करेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं अब उतना फास्ट ये नहीं करेगा। तो इस तरह से आप फ्लिप फ्लॉप एक रिले की मदद से बड़े आराम से बना सकते हैं और एलईडी आपको और ज़रूरत है तो आप और भी एलईडी जोड़ सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।